दरअसल अर्थशास्त्र की कोई सर्वोत्तम परिभाषा दे ही नहीं सकता है। बहुत सारी परिभाषाओं को अगर मिला दे, कुछ कुछ पॉइंट्स अगर जोड़ दे, तब हम अर्थशास्त्र की सर्वोत्तम परिभाषा दे सकते हैं, ठीक है। क्योंकि डायनेमिक सब्जेक्ट है, आप जानते हैं। अर्थशास्त्र को पढ़ना ना बहुत आसानी से नहीं पढ़ा जा सकता है, इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए, अर्थशास्त्र की प्रमुख परिभाषाओं का अध्ययन करने के बाद सहज ही में यह प्रश्न उठाया जा सकता है कि अर्थशास्त्र की कौन सी परिभाषा सर्वोत्तम है। सहज ही कोई मतलब प्रश्न उठा सकते हैं कि कौन सी परिभाषा उत्तम है। इतनी अगर परिभाषा कोई सर्वोत्तम होती तो एक ही परिभाषा होती नहीं, इतनी सारी क्यों? इच्छा के लोभ संबंधी परिभाषा, धन संबंधी परिभाषा, सोशल वेलफेयर संबंधी परिभाषा, है ना, ये सब परिभाषा क्यों होती कि अर्थशास्त्र की कौन सी परिभाषा सर्वोत्तम है? किंतु यह कहना कठिन है क्योंकि कोई भी क्योंकि कोई भी परिभाषा ऐसी नहीं है जिसकी आलोचना न हुई हो। तो बिल्कुल सही बात है। अर्थशास्त्र की परिभाषाओं के संबंध में दो विचारधाराएं प्रचलित हो गई हैं। अब ध्यान रखिएगा, दो विचारधाराएं प्रचलित हैं, हैं तीन, लास्ट में हम तीसरी की भी पर चर्चा करेंगे, लेकिन दो सबसे महत्वपूर्ण विचारधाराएं हैं। प्रथम विचारधारा में प्रोफेसर रॉबिन्स के समर्थक आते हैं। इन्होंने सीमित साधनों तथा चुनाव की समस्या वाली पर परिभाषाओं को उचित ठहराया है। ये परिभाषा है, उचित ठहराया है, तो ये लोग प्रोफेसर रॉबिन्स के साथ चले जाते हैं। इनका कहना था कि हमारे पास सीमित साधन है और चुनाव की समस्या है, हम सीमित साधनों से कब ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर लें, हम ये करना चाहते हैं। तो इस पर जो बेस्ड हैं, इनके साथ जो चले गए उनको प्रथम विचारधारा है प्रोफेसर रॉबिन्स के समर्थक माने जाते हैं। दूसरी विचारधारा के अंतर्गत प्रोफेसर मार्शल के अंतर्गत आते हैं, समर्थक आते हैं उनके अंदर में, ठीक है। इसमें मानव व्यवहार की समस्याओं को हल करने संबंधी बातों पर प्रकाश डाला जाता है। अब हम बात करते हैं कि सैद्धांतिक दृष्टिकोण से प्रोफेसर रॉबिन्स की परिभाषा उपयुक्त है। ध्यान रखिएगा, अगर हम सैद्धांतिक दृष्टि से देखते हैं, ठीक है, तो फिर प्रोफेसर रॉबिन्स बहुत सही है, लेकिन व्यवहारिक रूप से मार्शल की परिभाषा ठीक है, ठीक है। तो अब हम लोगों को किस आ, किसके साथ जाना चाहिए? हम लोगों को दोनों के साथ जाना चाहिए, इवन तीनों के साथ जो तीसरी विचारधारा है इन, क्योंकि सैद्धांतिक सैद्धांतिक दृष्टि से रॉबिन्स की परिभाषा सही है और सिद्धांत होंगे नहीं तो फिर अर्थव्यवस्था कैसे चलेगा, है ना, तो उनके साथ जाना जरूरी है। लेकिन व्यवहारिक रूप से मार्शल की परिभाषा ठीक है तो इनके साथ भी जाना जरूरी है। लेकिन एक तीसरी विचारधारा भी जन्म ले चुकी है, वो क्या है? यह विचारधारा विचारधारा अर्थशास्त्र की परिभाषा के संदर्भ में उदासीन है। इस विचारधारा के प्रमुख विचारक professor Jacob Viner, professor Maurice Maurice Dobb और प्रोफेसर गुन्नार मिर्डल हैं। इनका मत है कि अर्थशास्त्र की परिभाषा से कोई कोई विशेष लाभ नहीं है। इनका भैया कहने का मतलब है अर्थशास्त्र की परिभाषा क्यों उसके चक्कर में पड़ रहे हो, कोई विशेष लाभ है नहीं, मिलेगा है नहीं, आलोचना जरूर होगी चाहे आप जितनी अच्छी परिभाषा दे दो। तो उसके जो बोलते हैं ना पहलू हैं, उसकी जो आप कह सकते हैं सब्जेक्ट मैटर है, उस पर ध्यान दो ना, आप परिभाषाओं के पे क्यों लगे हुए हो, इन लोगों का ये कहना है, ठीक है। लेकिन अब अर्थशास्त्र है तो उसको समझने के लिए परिभाषा तो देना ही पड़ेगा, है ना। तो हम तीनों के साथ जाएंगे, खासकर इन दोनों के साथ और उदासीन के भी साथ जाएंगे कि भाई इतनी भी आलोचना ना करो कोई अगर अर्थशास्त्र की परिभाषा दे रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कि आलोचना तो होएगी होगी, तो आलोचना बार बार करने से क्या फ़ायदा है, है ना।
तो I hope आप समझ गए होंगे, आज ये चैप्टर खत्म हो गया कि अर्थशास्त्र की जो परिभाषा का वाला चैप्टर था। अब अगला जो हमारा चैप्टर है वो अर्थशास्त्र का क्षेत्र तथा विषय सामग्री होगा, ठीक है, उस पर हम चर्चा करेंगे।